टौफी खाने वाली चुडैल नीतू ममता और रोहित की लाडली बेटी थी उसको टौफी खाने का बहुत शौक था रोहित जब भी बाहर जाता तो उसके लिए टौफी लेकर आता था मेरी लाडली कहा है? मैं उसको ढून रहा हूँ पापा, आप आ गए, मेरी टौफी या कहा है? बेटा, ये रही तेरी टौफी याँ, उन्हें कैसे भूल सकता हूँ भला? वाँ, ये तो बहुत अच्छी वाली टौफी है ये तो मुझे बहुत पसंद है इसमें अलग-अलग तरे के फ्लेवर होते हैं एपल वाला, मैंगो वाला, क्रेप्स वाला, पाइनेपल वाला और मुझे तो पाइनेपल फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है आपको तो पता है ना, कि मुझे ये टौफी या कितनी पसंद है? मैं जानता हूँ, मैं घर में बाद में आपाता हूँ और तुझे टौफी या पहले चाहिए होती है तुम मुझे टौफी के लिए ही याद करती है ना? नीतु रोहित के गले लग जाती है और दोनों बहुत खोश होते हैं तभी मम्ता वहाँ पर आती है हो गया तुम्हारा लाड़ प्यार तुम्हारे लाड़ प्यार ने नीतु को बहुत बिगार दिया है मैं इसको लाड़ प्यार नहीं करूँगा तो और किसको करूँगा? ये है ही इतनी प्यारी कि इसको डाटने का मन ही नहीं करता ये जो मांगती है मैं उसके लिए दो टौफियां अभी नहीं खाएगी तो क्या बड़े होकर खाएगी जब हम बच्चे थे तो हम भी तो टौफियां खाते थे कल इसकी मौसी आई थी वो भी इतनी सारी टौफिया लेकर आई थी उन सारी टौफियों को एक बार में खा गई बताओ मैं इतनी सारी टौफिया कह से लाओं और किसी को देने भी तो नहीं देती है टौफिया समझ जाएगी क्यों परिशान होती हो रोहित हमेशा नीटू का पक्ष लेता था और मम्ता अकेली रह जाती थी वो नीटू को टौफी खाने के लिए हमेशा मना करती थी पर नीटू उसकी एक नहीं मानती थी उसे अपने दात में लगने वाले कीड़ों की भी परवाह नहीं थी नीटू तुम्हारे दात में इतने कीड़े लग रहे हैं तुम्हें अब टौफी नहीं खानी चाहिए कुछ टौफी किसी को दे दिया करो अगर तुम्हारे पास ज्यादा होती है तो नहीं मा, मुझे टौफ ने एक पराथा वो कल खाया था आज के खाने का क्या अज मेरी गुड़िया का पहला दिन है स्कूल में ये लो तुम्हारी टौफिया और स्कूल में बहुत अच्छे से पढ़ाई करना और इन टौफियों को सब के साथ शेयर करना हाँ पापा, मैं आज सारी क्लास को ये टॉफिया बाटूँगी और सब को अपना दोस्त बना लूँगी ये हुई ना बात मेरी अच्छी बेटी नहीं नहीं, ये इन में से एक भी टॉफिया किसी को नहीं देगी बल्कि ये सारी टॉफिया खुद खा जाएगी इसको इतनी सारी टॉफिया मत दो, सिर्फ दो टॉफिया दो नहीं मा, मैं इसमें से सिर्फ एक ही टॉफिया खाऊंगी बागी सभी दोस्तों को दे दूँगी आप चाहो तो मैडम से पूछ लेना मीतू टॉफिया लेकर स्कूल की तरफ चल देती है वहाँ पर क्लास में बैठ कर पढ़ाई करती है और फिर उसको टॉफिया खाने के इच्छा होती है वो बैग में हाट डालती है तो उसको टॉफिया नहीं मिलती अरे, इतने सारी टॉफिया लेकर आई थी अब तो एक भी टॉफिया नहीं मिल रही है कहां गई सारी टॉफिया क्या हुआ नीतू कुछ ढून रही हो और तुम्हारा ध्यान कहां पर है पढ़ाई पर ध्यान दो कुछ नहीं मैम बस कुछ ढून रही थी जो मिला नहीं नीतू ने स्कूल में आने के साथ ही अपने सभी क्लास की लड़कियों को टॉफिय के बारे में बता दिया था जब लंच ब्रेक होता है तब सभी लोग उससे टॉफिय मांगते है पर वो पूरा बैक खाली करके देख चुकी होती है उसको कोई भी टॉफिय नहीं मिलती उसको बहुत आस्चरे होता है और वो सोचती है लगता है मेरे बैक से किसी ने टॉफिय चुरा ली है ये स्कूल तो बहुत गंदा है यहाँ पर चोरिया भी होती है अगले दिन भी नीतु बहुत सारे टॉफिय लेकर आती है पर उसको फिर कोई भी टॉफी नहीं मिलती वो परिशान हो जाती है क्योंकि घर पर माज ज्यादा टॉफी खाने के लिए डारती थी और उसको एक भी टॉफी खाने को नहीं मिलती थी एक दिन वो ऐसे ही परिशान होकर बैठी होई होती है क्या हुआ नीतु, तुम इतने उदासों कर क्यों बैठी हुई हो कोई दिक्कत है क्या, ये स्कूल मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा ना ही यहां के लोग, क्या हुआ, ये लोग तो बहुत अच्छे हैं सब इतने प्यार से बात करते हैं यहां पर पढ़ाई में भी मन लगता है, मुझे तो ये स्कूल बहुत अच्छा लगता है तुम्हें ये स्कूल क्यों नहीं भा रहा, यहां के सभी बच्चे चोर है सभी मेरी टौफिया चुरा लेते हैं, मैं बहुत सारी टौफिया लाती हूँ पर मुझे एक भी टौफिया नहीं मिलती, सब बच्चे खा लेते हैं नहीं, यहां के बच्चे चोर नहीं है, तुम ये गलत समझ रही हो तुम सच्चाई से अंजान हो, कैसे सच्चाई? टिंकी नीतु को चुड़ैल की कहानी बताती है, जो उसकी टौफिया चुडा रही थी इस स्कूल में एक चुड़ैल रहती है, जो किसी को भी टौफिया नहीं खाने देती अब इसकी वज़ा तो मैं नहीं जानती, पर यहां पर कोई भी टौफिया खा जाती है या गायब कर देती है, पर यहां पर कोई भी टौफिया नहीं बचती क्या? यहां पर कोई चुड़ैल भी रहती है पर वो चुड़ैल किसी भी बच्चे को परेशान नहीं करती बस उनकी टॉफिया चुरा लेती है जिस से यहां का कोई भी बच्चा टॉफिय नहीं खा पाता इसलिए सब तुम से टॉफिया लेना चाहते थे जब तुम पहले दिन टॉफिया लेकर आई थी मैं तुम लोगों को बहुत कलट समझ रही थी तुम तो बहुत अच्छे हो तुमने आज तक टॉफिया नहीं खाई पर मेरी टॉफिया किसी ने चुरा ली तो मुझे बहुत दुख हुआ था नीतु अब स्कूल में टॉफिया लेकर आती थी पर एक दिन उसके बैग में एक टॉफिय निकली तो वो सोचने लगी आज मेरे पस एक टॉफिय है क्यों न मैं इसे पार्क में बैठकर ही खालू नहीं तो वो चुड़ाल इस टॉफिय को भी चुरा लेगी नीतु जैसे इस टॉफिय का रैपर फारती है तभी वहाँ पर एक बच्की के रूप में चुड़ाल आ जाती है तो है नहीं पता यहाँ पर टॉफिय खाना मना है तुम यहाँ पर टॉफिय नहीं खा सकती हो लाओ यह टॉफिय मुझे दे दो नहीं यह टॉफिय मेरी है तो तुम ही हो जो मेरी सारी टॉफिया चुरा कर भाग गई थी अब ये टॉफिय मेरी है यहाँ पर किसी के भी कोई टॉफिया नहीं होती सारी टॉफिया मेरे पास ही रहती है इस टॉफिय को मुझे सौंप दो नहीं तो बहुत बुरा होगा तुम हमारी टॉफी क्यों लेना चाहती हो? तुम है इस बात से क्या? तुम बस टॉफी मेरे हवाले कर दो नीतु उससे सच उगलवाने का फैसला कर लेती है और उसे बहलाना फुसलाना शुरू कर देती है तुम इतनी छोटी सी सुन्दर सी लड़की हो और तुम इतना गलत काम करती हो तुम्हें चुडैल रूप में नहीं आना चाहिए तुम तो बहुत प्यार इसी लड़की हो तुम मसका मत लगाओ, ये टॉफी मुझे दे दो मैं मसका नहीं लगा रही मेरा कोई यहाँ पर दोस्त नहीं है क्या तुम मेरी दोस्त बनोगी? दोस्त? मेरा भी कोई दोस्त नहीं है हाँ, मैं बनोगी तुम्हारी दोस्त तुम टॉफी खाने के लिए सब को मना क्यों करती हो? जब मैं छोटी सी थी तब टॉफी खाने से मेरे दाथ में दर्ध होने लगा था और मेरे गले में टॉफी अटक भी गई थी जिसकी वजह से मेरी मात हो गई इसलिए मैं सभी बच्चों को टॉफी खाने के लिए मना करती हूँ क्योंकि वो खेल-खेल में टॉफी खाते हैं और उनके गले में अटक जाती है जैसे मेरी मात हुई मैं नहीं चाहती हूँ कि किसी भी बच्चे की मौत हो इसे लिए मैं सभी बच्चों की टॉफियों को गायप कर देती हूँ मीतु को अब उस चुरेल की बाद समझ आ गई थी वो टॉफियां खाना छोड़ देती है और चुरेल की दोस्त बन जाती है अब वो टुरेल के साथ साथ खेलती है और उसके साथ पढ़ती भी है